Bihar में जब महागठबंधन की सरकार थी तो कहा जा रहा था कि Bihar में जंगल राज आ गया है। तो आखिर Bihar में अभी एक ऐसी घटना घटी है जिसके बाद आपको लगेगा कि अब तो एनडीए सरकार में भी महाजंगल राज आ चुका है। आपको बताते चले कि आयुष राज नाम का लड़का अक्सर अपनी बहन के साथ ट्यूशन और स्कूल जाता है और जब वह स्कूल और ट्यूशन अपनी बहन के साथ जाता है तो उसकी नाबालिग बहन के साथ कुछ मनचले युवक छेड़खानी करते थे और छेड़खानी करने से रोकने पर उन मनचले आशिकों ने उस पर गोली चला दी और बहन की जान बचाने के लिए, बहन की आबरू बचाने के लिए एक भाई शहीद होते होते बचा। तो इस दो से तीन मिनट की रिपोर्ट में हम पूरी बात आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप लोग देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जो जानकारी निकल के सामने आ रही है उसके अनुसार दरअसल बताया जा रहा कि Bihar के Munger जिले के कासिम बाजार थाना क्षेत्र के शास्त्री नगर मोहल्ले में छात्रा के साथ छेड़खानी का विरोध करना उसके भाई को महंगा पड़ गया। मंचलों ने छात्रा के भाई को आयुष राज को गोली मार दी। गोली युवक के गर्दन में लगते हुए बाहर की तरफ निकल गया, जिसके बाद युवक को सदर अस्पताल इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। युवक का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। वहीं घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचती है, लेकिन अभी तक इस मामले में एफआईआर तक दर्ज नहीं की गई है। ये सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर इस मामले में अब तक एफआईआर क्यों नहीं दर्ज की गई है। बताया जा रहा कि पुरानीगंज यादव टोला के रहने वाले जख्मी युवक आयुष राज ने कहा कि शास्त्री नगर मोहल्ले के रहने वाले मिथुन कुमार और लखन कुमार, जो कि उसकी चचेरी बहन जो कि नौवीं क्लास की छात्रा है, उसके साथ बराबर छेड़खानी किया करता था। उसकी चचेरी बहन जब भी स्कूल जाती थी, जब भी कोचिंग पढ़ने जाती थी, जब भी मार्केट निकला करती थी किसी काम से, तो ये दोनों युवक जो है उसके साथ छेड़खानी किया करते थे और इस छेड़खानी का विरोध करना उसके चचेरे भाई आयुष राज को काफ़ी महंगा पड़ जाता है और विरोध करने पर मनचले आशिक उसे गोली मार देते हैं और गोली उसके गर्दन को छेदती हुई बाहर निकल जाती है। हालांकि उसकी स्थिति गंभीर बनी हुई है, अभी उसका इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। वहीं बताया जा रहा कि गोली चचेरे भाई के गर्दन को छूते हुए निकल गई। गोली चलने की आवाज़ सुनकर ग्रामीण मौके पर पहुंचे, जिसके बाद वे लफुआ युवक मनचले आशिक हवाई फायरिंग करते हुए वहां से भाग निकले।
घटना के बाद पीड़ित परिवार के लोग डरे सहमे हैं। पुलिस मामले की जांच कर रही है। वहीं इस मामले में कासिम बाजार थाना अध्यक्ष ध्रुव कुमार ने बताया कि छात्रा पर फब्तियां कसने को लेकर गोली चली है। हालांकि अभी तक एफआईआर दर्ज नहीं की गई है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर लालू प्रसाद यादव के शासनकाल में, तेजस्वी यादव के शासनकाल में महिलाएं सुरक्षित नहीं थी, तो क्या एनडीए के शासनकाल में भी महिलाएं सुरक्षित नहीं है? नाबालिग बच्चियों के साथ जो हरकतें हो रही है, जो छेड़खानी हो रही है, क्या उसकी जिम्मेदार एनडीए सरकार नहीं है? आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है? आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।